हेलो दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel world of Bibha में स्वागत है। बहुत बहुत ज़्यादा ही स्वागत है। आज देखिए, आज है संडे और मैं संडे को बहुत काम करती हूँ अपने terrace गार्डन पर। और ये है ग्वारफली के पौधे। एक्चुअली ग्वारफली में क्या होता है, छोटा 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 उसका बीज होता है तो एक जगह बहुत सारे गिर जाते हैं। और उसमें ग्वारफली में ये भी होता है कि बहुत सारे पौधे जो है होके भी मर जाते हैं, क्योंकि उसके पौधा जो है उसका बहुत ही डेलिकेट होता है। तो गिर जाने की वजह से एक ही जगह पे बहुत सारे पौधे हो गए थे, तो मैं सोची उसको अलग-अलग कर दूं, नहीं तो एक जगह पे पौधे रहेंगे तो कुछ भी वो ग्रोथ नहीं लेगा। इस सारे को अलग-अलग करके लगा रही हूँ। उसमें एक में ज़्यादा हो जाने के कारण मैं दूसरे-दूसरे क्रेट में भी लगाई हूँ, मैं अभी दिखाती हूँ। और इस क्रेट, इस जो क्रेट है या, या, या कह सकते हैं जो टब है, इसमें तुलसी का पौधा बहुत बड़ा देखिए फ्रेंड लगा हुआ है, तो लेकिन मैं उसको उखाड़ी नहीं हूँ, क्योंकि हम लोग जो है सुबह में काढ़ा पीते हैं, उसमें तुलसी का पत्ता डालते हैं, तो तुलसी भी हम लोग लगा के रखते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं लगा, यहाँ पर भी मैं इसको साफ कर रही हूँ। उसमें बहुत सारे घास जम जाते हैं बरसात में पानी पड़ने से, और चूँकि इस बार गर्मी बहुत पड़ी थी तो मैं गर्मी में कुछ लगाई नहीं थी, तो उसमें जो घास उगा हुआ था उसका बीज गिर के फिर बरसा हुई तो फिर घास उगने लगा इसमें, तो मैं उसको बार-बार उखाड़ रही हूँ। इसमें लगाई थी मैं भिंडी, जो कि बहुत भिंडी तो उगा था लेकिन बहुत मर गया। पता नहीं क्यों उसमें उसके जड़ में फंगस लग जाता है और वह मर जाता है। तो किसी किसी में बहुत ज़्यादा ही है तो किसी में बहुत कम है, तो उसको मैं ट्रांसप्लांट कर दूंगी इधर से निकाल के दूसरे क्रेट में जिसमें कम होगा मैं उसमें लगा दूंगी। यही सब कर रही हूँ आज तो गार्डन में। और घास बहुत ही ज़्यादा है, घास बहुत ही ज़्यादा है। देखिए फ्रेंड, मैं इसको लगा रही हूँ, इधर से उधर कर रही हूँ, जहाँ कम है वहाँ पे लगा दे रही हूँ, क्योंकि सबको बराबर बराबर जो है स्पेस मिले। स्पेस मिलने से क्या होगा कि वो फैलेगा, और फैलेगा तो फिर बहुत अच्छा बढ़ेगा, ग्रोथ लेगा तो फिर वो अच्छे से फलेगा, उसमें हवा, सनलाइट वगैरह सब जो है बहुत अच्छे से लगेगा। अदरवाइज़ एक ही जगह रहने से फिर वो ग्रोथ नहीं कर पाता है। और फिर अभी क्या है कि घास भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो घास भी मैं निकाल दे रही हूँ। और यही सब आज मेरा गार्डन में काम चल रहा है। तो देखिए दोस्तों, इसमें कितनी घास है, कितनी घास है। घास जो है ना बहुत परेशान कर दिया है, आ, लेकिन उसको तो उखाड़ना ही पड़ेगा। तो वीक में एक दिन छुट्टी मिलती है तो मैं संडे को बस सुबह लग जाती हूँ उस ये इसी में, और उसको क्या करती हूँ, घास को उखाड़ के वहीं छोड़ देती हूँ उसमें ताकि वो गल जाए पानी पड़ने से और इधर उधर फेंकने से अच्छा है कि कहीं गंदा करने से अच्छा है कि उसमें ही वो हो जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा और वह एक तरह से खाद भी बन जाएगा। तो मैं यही सब सोच के उसी में डाल देती हूँ। ज़्यादा जड़ होता है तो मैं उसको मिट्टी के नीचे दबा देती हूँ ताकि उसी में वो डिकम्पोज हो जाए। तो ऐसे करके मैं गार्डनिंग करती हूँ। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे भिंडी है। भिंडी का, भिंडी जो है बहुत लगाई थी मैं, बहुत इसमें ख़राब भी हो जाते हैं, बार बार लगाती हूँ, बार बार ख़राब हो जाते हैं। कभी गर्मी की वजह से तो कभी बहुत ज़्यादा वर्षा की वजह से। ज़्यादा वर्षा तो इस बार नहीं हुआ है अभी तक, लेकिन पता नहीं क्यों उसके जड़ में फंगस ही लग जाता है बार बार। तो वही सब कुछ कुछ आज गार्डन में कर रही हूँ। अब देखिए दोस्तों, ये सब जो है धनिया में लगाई। धनिया में भी आप देखिए कितनी घास है, कितने घास है। मैं इसको चुनने में बहुत, चुनने में बहुत टाइम लग रहा है। फिर मैं मैं इसे ख़त्म करके ही आज जाऊंगी यहाँ से। और फिर आप देखिए मेरा अपडेट क्या क्या मैं की हूँ आज पूरे गार्डन में। ये देखिए, ये सब थोड़े झुक गए हैं, लेकिन वो ठीक हो जाएंगे शाम तक। और ये भिंडी भिंडी तो कुछ इसमें लगता है कि मर भी जाएंगे क्योंकि वो जो है पूरा झुक गया है, ये उसमें फंगस लग चुका है, फिर भी मैं देखती हूँ। और ये था मेरा पुराना छत का, अब ये मैं नए छत पे आ गई हूँ। नए छत पे यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इधर पूरा नीम का पेड़ है। नीम का पेड़ सारा मेरे छत के ऊपर आ गया है। और छत के ऊपर आ जाने से क्या है कि इसका जो नीम का फली अभी पूरे छत पे फैल गया है। लेकिन एक बात है, इसमें एक, एक फ़ायदा भी होता है कि जितने नीम की फली है उसको मैं एक ये में बोरे में डाल के रख दूंगी, वो डिकम्पोज हो जाएगा, तो फिर मैं उसको यूज़ करती हूँ फिर अपने गार्डनिंग में ही। जैसे ये पत्ते हैं, इसको, इसका पत्ता जो है अभी जो जो डाली आई है इसको काटूँ, कटवाऊंगी और उसके बाद जो है उसको मैं उसको भी बचा के सेव करके रखूँगी। ये देखिए, उसको फेंकूंगी नहीं, इसका पत्ता भी जो है मैं डिकम्पोज करके अपने गार्डन में यूज़ करती हूँ ताकि कीड़ा मकोड़ा जो है या फंगस वगैरह की सम, समस्या जो है ख़त्म हो जाए। लेकिन फिर भी हो जाते हैं, पता नहीं क्यों। मैं इतना नीम का पत्ता, उसका बीज इतना सारा यूज़ करती हूँ, फिर भी लग जाते हैं। दोस्तों, यदि मेरा वीडियो पसंद आता हो तो इसे लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब भी कर ही लें। और इसी तरह का वीडियो मैं अपने गार्डन का और भी जहाँ मैं घूमती हूँ, ट्रैवलिंग का और डेली ब्लॉग भी मैं लाती रहूँगी। और आप से प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें। देखिए दोस्तों, अब ये मैं साफ़ करूँगी पूरे छत को और सारे फली को जो है एक बोरे में इसमें डाल के रखूँगी और फिर ऐसे छोड़ दूंगी। फिर पानी पड़ेगा तो वो काला काला धब्बा जो हो गया है वो सब सारा अपने आप साफ हो जाएगा। चलिए दोस्तों, आज बस इतना इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए अपडेट के साथ। तब तक आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।